हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आप सभी को मेरे एक और नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में ना टॉपिक है कि जेसीबी का जो मीटर है वो बंद आ रहा है, बंद रहता है किसी का, यानी उसमें light nhi AA Raha hai, तो उसको चालू फिर से कैसे करें। क्योंकि एक भाई ने कमेंट किया है मुझे कि भाई मेरा मीटर जो है ना बंद आ रहा है, ना तो डीजल ना आरपीएम ना फिर मीटर, कुछ मीटर में मतलब light ही नहीं आ रहा है। स्टार्ट हो रहा है जेसीबी लेकिन मीटर में light नहीं आ रहा है। तो इसी के ऊपर मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए, अगर आप फेसबुक पेज पे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो कर ले और चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब। करते हैं वीडियो का स्टार्ट।
तो दोस्तों, अगर आपका भी मीटर काफ़ी दिनों से बंद है और या तो चलते चलते अचानक बंद हो गई है, उसमें से light nhi AA Raha hai, reading नहीं शो कर रहा है और मीटर में कुछ मतलब दिख ही नहीं रहा है, अगर आप उसे चालू करना चाहते हैं तो आप एक बिल्कुल सही जगह आए हो और आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे उस मीटर को चालू कर सकते हैं। तो चलते हैं सबसे पहले फ्यूज़ बॉक्स की ओर और, अभी हम सबसे पहले पार्क ब्रेक को सेटिंग कर लेते हैं ताकि मुझे दिखाने में आसानी हो। और अभी हम दिखाएंगे फ्यूज़ बॉक्स के ऊपर चार बोल्ट होता है जो कि मैंने पहले से ही खोल के रख लिया है और ताकि टाइम वेस्ट ना हो। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ऐसा चार बोल्ट रहता है। और अभी हम सबसे पहले फ्यूज़ बॉक्स का कवर ऊपर का निकालेंगे और अभी हमने फ्यूज़ बॉक्स का कवर निकाल लिया। और दोस्तों, अभी जो है ना, आप कभी भी देखेंगे कि कवर के अंदर साइड में एक स्टिकर लगा होता है जो कंपनी ने दे रखा है, उसमें से फ्यूज़ की इंफॉर्मेशन टोटल दिया होता है कि कौन सा फ्यूज़ किस चीज़ का है और आप इससे भी पता कर सकते हैं। लेकिन पहचानने का भी एक कला होना चाहिए, आपको तरीका होना चाहिए कि कौन सा फ्यूज़ किस चीज़ का है। तो दोस्तों, आपको अगर नया मशीन है या तो फिर पुराने मशीन है और न्यू मॉडल या फिर पुराना मॉडल, घबराना नहीं है, दोनों का समाधान इस वीडियो में हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले देखना है कौन सा फ्यूज़ किस चीज़ का है और सारा खेलना इसी फ्यूज़ में है दोस्तों। तो सबसे पहले जो पाँच एम्पियर का जो फ्यूज़ है ना, अभी हम आपको दिखाते हैं कि पाँच एम्पियर कौन सा देखना है। तो पाँच एम्पियर का ये जो फ्यूज़ दिख रहा है ना दोस्तों स्टिकर में, जो कि स्विच का साइन दिया हुआ है, चाबी लगाते हैं वैसा साइन दिया हुआ है, और ये पाँच एम्पियर का जो है उसको हम देखना है फ्यूज़ में कि कौन सा है, ठीक है। तो चलते हैं अभी हम और आपको दिखाते हैं फ्यूज़ में कि कौन सा है। तो दोस्तों, ये जो फ्यूज़ में ना, ये इधर से हम आपको दिखाते हैं, ये पाँच एम्पियर का इधर से सेकंड वाला जो है, तो ये पाँच एम्पियर का जो है ना, उस फ्यूज़ को निकाल के चेक करना होता है कि फ्यूज़ कटा है कि नहीं। तो इधर आपको एक फ्यूज़ निकालने के लिए एक पिन दिया होता है, उससे आप फ्यूज़ को निकालिए सबसे पहले और उसको चेक करें कि फ्यूज़ कटा है कि नहीं। तो चेक करने का तरीका है, उसके फ्यूज़ के बीचों बीच में ना एक एल्युमिनियम का तार जैसा ऐसा दिया हुआ है, देख सकते हैं बीच में, तो वो कटा नहीं होना चाहिए। अगर कटा है तो इसका मतलब फ्यूज़ ख़राब है। लेकिन अभी मेरा फ़िलहाल अच्छा है, आपको दिखाने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो अभी अच्छा है और मैं निकाल लिया हूँ हाथ में। और अभी हम स्टार्ट करके जेसीबी को ऑन करके देखते हैं कि क्या मीटर की Meter में light आ रही है कि नहीं। तो दोस्तों आप वीडियो में बने रहें और एक लाइक तो कर दें, ठीक है। तो चलते हैं अभी मीटर की ओर और, और दिखाते हैं। अभी हमने चाबी को ऑन किया, देखिए ये ऑन किया, लेकिन मीटर में कोई चीज़ शो नहीं करना है, ना light आ रहा है ना रीडिंग बता रहा है। तो दोस्तों मेन प्रॉब्लम वही फ्यूज़ का होता है। तो फ्यूज़ को आपको चेक करना होता है, जो पाँच एम्पियर का जो होता है वही। तो अभी हम फिर से फ्यूज़ को अभी हम लगा के उसी जगह पे और फिर से चाबी ऑन करके ही रख दिए हैं। अभी देखते हैं इसमें light आता है कि नहीं। तो दोस्तों अभी हमने फ्यूज़ को ले लिया है अपने हाथ में और फिर से उसको हम उसी जगह पे लगाते हैं जिधर से हम निकाले थे। और अभी हम देखिए फ्यूज़ को लगा रहे हैं। <clears throat> तो दोस्तों अभी देखिए मीटर में अभी तुरंत light आ गई है और आप देख सकते हैं पूरा शो कर रहा है मीटर में कितना घंटा चला है। फिर से चाबी ऑन हमने कर लिया और देखिए मीटर में पूरा light आ गई। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर ले और ऐसे ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले और ये पाँच एम्पियर का जो है इसको याद रखें। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो।